आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Voto कीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ पोशन यहां बोल रहा है Mucus Cells यहां हम इसे Goblet Cells भी बोल सकते हैं यह कौन से Glands की Regions पे Found होता है सबसे पहले अगर यहां पे बात करे जाए Mucus की इसका एक Important Role है पूरी Body के अंदर और यह Mucus जो है यहां पे यह Produced होता है By the Cells से और इस Cells को हम बोलता है Mucus Cells जहां से यह Produced होता है जो Frequently हम बोल सकते है Clustered होता है Into the Small Glands के अंदर Clustered इसलिए बोला गया है Just because of their arrangement of cells In fact हम बोल सकते है यह Clustered Appearance जो होती है यह In Small Glands के अंदर ही Present होती है जो Cells होते हैं इनके वो Clustered और एक Group बना लेते हैं और Located होते हैं On the Mucus Membrane के अंदर जहां पर इनका Role Perform होता है अब जैसे कि हमने यह पर Function की बात करी इनके Role की बात करी यह Mucos Membrane के Line करते है To the Virtual Part में In fact हम बोल सकते हैं यह Virtually ही Line करते है To the Entire Digestive Tract के अंदर और Digestive Tract के अदर अगर यहां पर बात करी गई है तो हम बोलेंगे Mouth region जहां पर Mucos जो होता है Use करा जाता है For Moist in the Food And Keep the Oral Membrane Moist तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं इसका Different Role है दोनों जगों पर एक तो Mouth के Activities में और Oral Membrane पर भी तो इस तरीके से हम बोलेंगे यह जो Glands यहां फॉर्म होगी वो Unicellular Activities कर फॉर्म कर रहे है तो हम बोलेंगे Option First होगा इसका Correct Answer Classics से 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर